राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आप सभी को एक छोटी सी प्रेरणादायक कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक दिन एक कौवा एक टहनी पे बैठकर बहुत परेशान होता है और वह रो रहा होता है। उसके इतने आँसू निकलते हैं कि उस पेड़ के नीचे एक संत महाराज जी बैठते हैं, उनके ऊपर आँसू टपकने लग जाते हैं। संत महाराज जी ऊपर देखते हैं, कहते हैं, अरे कौवे, तुम क्यों रो रहे हो? कौवा कहता है, अजी महाराज, मैं अपने जीवन से बहुत असंतुष्ट हूँ। मेरा भगवान ने रंग काले रंग का बनाया है, मुझे कोई पसंद नहीं करता, मेरी आवाज़ जो है बहुत कर्कश है, मुझे हर कोई जैसे ही मैं काँव काँव करता हूँ मुझे हर कोई उड़ा दिया करता है। मैं अपने जीवन से बहुत असंतुष्ट हूँ, मैं तो बहुत परेशान हूँ। तो संत महाराज कहते हैं, अरे भाई कौवा, तू परेशान मत हो, मेरे अंदर इतनी शक्ति है कि मैं तुझे जो तू चाहे वो बना दूँगा, बता तू क्या बनना चाहता है। वह बोलता है, महाराज आप मुझे हंस बना दीजिए। हंस कितना सुंदर होता है, उसका कोई रंग नहीं होता, वो सफ़ेद रंग का होता है, लोग उसे कितना पसंद करते हैं। महाराज कहते हैं, अच्छा कोई बात नहीं, जा मैं तुझे बना तो दूँगा, पर तू एक बार जाके हंस से मिला, उससे बात कर कर आ कि वो अपने जीवन से कितना संतुष्ट है। वह उड़ भागा भागा जाता है उड़कर और पूछता है, अरे हंस भाई एक बात बताओ, तुम्हारे को लोग बाग कितना पसंद करते हैं, तुम्हारा रंग कितना सुंदर है, मुझ आप तो हंस कहता है, नहीं नहीं, मैं अपने जीवन से ना बहुत असंतुष्ट हूँ। स्वर्ग में जाने के बाद, मृत्यु के बाद ये रंग होता है सफ़ेद रंग का, मैं अपने रंग से किसी चीज़ से बहुत परेशान हूँ, मैं बिल्कुल खुश नहीं हूँ, मेरा भी कोई रंग है, मैं तो बेरंग हूँ। अच्छा, वो बड़ा दुखी होता है। फिर वो आ जाता है महाराज के पास। महाराज कहते हैं, हाँ भाई क्या हुआ? वो कहता है, नहीं नहीं, आप ना मुझे तोता बना दो, तोता कितना सुंदर होता है, उसे लोग कितना प्यार करते हैं, उसे लोग मिट्ठू मिट्ठू कह के बुलाते हैं, कितनी सुंदर लाल रंग की उसकी चोंच होती है। महाराज कहते हैं, कोई बात नहीं, तुम जाओ एक बार तोते से मिलकर आओ, मैं तुम्हें तोता बना दूँगा। वह जाता है उड़ता हुआ, वह तोते को ढूंढता है और तोते से बात करता है। तोता कहता है, नहीं भाई कौवा, मैं ना अपने जीवन से बिल्कुल संतुष्ट नहीं हूँ। तो क्यों, तुम क्यों संतुष्ट नहीं हो? वो कहता है कि लोग बाग मुझे पकड़ते हैं, पिंजरे में बंद रखते हैं, मेरा भी कोई जीवन है, कोई भी मेरा शिकार करने के लिए तैयार हो जाता है, मैं तो बहुत असंतुष्ट हूँ अपने जीवन से। वह फिर आता है भागा उड़ता हुआ संत जी, संत महाराज कहते हैं, आप बताओ अब क्या बनना चाहते हो? वह कहता है, महाराज आप ना मुझे मोर बना दीजिए। वह कहता है, ठीक है, मैं तुम्हें मोर बना दूँगा, तुम जाके एक बार मोर से मिला। वह जाता है उड़कर और मोर से कहता है, मोर एक बात बता भाई, तू अगले जन्म में क्या बनना चाहता है? वह कहता है, मैं अगले जन्म में कौवा बनना चाहता हूँ। वो कहता है, क्यों? तू तो राष्ट्रीय पक्षी है, तुझे किताब में पढ़ा जाता है, तेरे लोग बाग फोटो खींचते हैं, जब बरसात में तू नाचता है तो लोग बाग कितने प्रश्न होते हैं, तो वह और अब तेरे पंख वो अपने घरों में सजाते हैं, बाजार में बिकते हैं, तू क्यों असंतुष्ट है? तो वह कहता है, मैं बहुत असंतुष्ट हूँ और मैं अगले जन्म में कौवा ही बनना चाहता हूँ, क्योंकि देख ना तेरे को कोई पकड़ता है, ना तेरा कोई फ़ोटो खींचता है, ना कोई तुझे पिंजरे में बंद करता है, ना कोई तू आज़ाद है, तेरा जो मन करे तू वह करता है, तेरे को कोई खतरा नहीं है, तेरे को किसी चीज़ से कोई घबराहट नहीं है। तो हमें इस छोटी सी कहानी से यह शिक्षा मिलती है, यह प्रेरणा मिलती है कि भगवान ने हमें जितना दिया है हमें उसी में संतोषजनक अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए। हमें कभी भी अपने आप को दूसरों से कंपैरिजन नहीं करना चाहिए। हमें हमेशा जितना भगवान ने दिया है उसमें अपना जीवन व्यतीत करते हुए भगवान का शुक्रिया अदा करना चाहिए, अगर हम एक अच्छा जीवन जीना चाहते हैं। तो आपको मेरी ये कहानी कैसी लगी? नेक्स्ट स्टोरी मैं आपके लिए जल्द ही लेकर आऊँगी। आप सभी को राधे राधे।